बिहार में लंबे वक्त से बिजली भीलो के माफ करने जाने और बिजली भीलो के कीमत को कम करने के बढ़े नेर्णे की लगतार लेने की अनोकी खबरे शोशल मीडिया के सुर्कियों में बने हुई है लेकिन इस बार ऐसी खबर और ऐसी जनकारी शावने आई जिसको शुन करके आप भी चौक शकते हैं ऐसे में आपको बस्तार से इस खबर को बताने शे पहले इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा आपको पूरी जनकारे बिस्तार से देंगे ताकि आप खबरों को समझ सके, जान सके, देख सके State Bank of India ने Electron Bond पर जनकारी देते हैं वे बताया कि समी जनकारिया वा मोहिया करा चुके हैं बच्ची खुची शबी चीजे भी मोहिया करा देंगे अजिया इसके साथी जीतर नमाजी आमादी पार्टी और अनिको तमाम बड़े निताओं पर लगतार पीजे पिका सिकंजा कैसे कसा जा रहा है और इसके साथ जीतर नमाजी ने क्या कुछ नई खबर दिखाई है बिहार से आपको यह भी बताएंगे इसके साथ हेमन सुरेन की जेल में एक एक रात कैसे कट रही है गैसे जेल में हेमन सुरेन लगतार अपनी कहालियों को लिखते नजर आ रहे हैं ऐसे में इसको विविस्तार से बताएंगे लेकि सबजने की कोशिश जरूर की जियेगा कि वियम वसीनों को लेकर लोगशभा के चुनाव में इसे बैन करने की मांग किस राजनी की कल ने किया और क्या कुछ इसको लेकर के जनकारी दी गई है पवन सिन आरजेडी के टिकट से लोगसभा का चुनाव आरा से लड़ सकते हैं ऐसी संभावनाएं और शंकेत बार बार दिये जा रहे हैं और ऐसे में पवन सिन को आरा से चुनाव लड़ाने की कोशिश में की जा रही है लेकि सबसे बड़ी ख़बर तो यह है कि आर सिपी सिन ने जिया और लगतार कई कोशिशे किये इधर के सियार ने पुर्वु मुखनकरी ने बताया कि किस तरीके से उनकी कहानिया दिन परती दिन जनता के पास पहुंच रही है आज एक बहुत बड़ा ख़बर अश्व गैलोद ने किया कहा कि देशित में कोई भी बड़ा फैसला लेने के लिए वो पीछे मुणकर नहीं देखना चाते वला गतार आगे कठोर बड़े निरने लेकिस सबसे बड़ी ख़बर तो यह है कि एक बार फिर से आज कही न कहीं लोग सबा सीटों को चीदिने का बड़ा निरने भी अपने नाम हासिल करने कोले करके आगे निकल चुके हैं शबसे बड़ी कहानी और ख़बर तो यह है कि देश में आज कहीं न कहीं एक बहुत बड़ी ख़बर और जनकारी शामने आ रही है लगतार रासन का अधार को खो लेकि समझें किस तरीके से आज एक नई कोशिश और एक नई कहानी लगतार सामने निकल कर क्या रही है और साथी साथ क्या है नई ख़बर हमको विस्तार से बताने का भरपूर कोशिश रहेगा इसके साथी साथ यह तो आज की बड़ी ख़बरों में बड़ी जनकारियों के बीच में बताएंगे कि भूमिहीनों के लिए गरीबों के लिए मजदूरों के लिए और सहायता बर्गों के लिए स्वकान निश हैते के तौर पर क्या नई रासी आवंटित करने की बात करें लेकि शब्से बड़ी ख़बर तो यह है कि पॉलूशन के मामलों को ले करके में कुदेंगे क्या वो भी सांसद बनना चाहते हैं क्या आजएनी के टिकट से वह चुनाव लड़ना चाहते हैं ऐसी नजाने बहुत सारी ख़बरे बहुत सारी जनकारियां सोशल मीडिया के सुर्ख्यों में बनी हुई है जिसके बारे रबस्तार से एक-एक जनकारी देन और ऐसे में कोशिश यही है कि सभी ट्रेटों को सही समय पर चुलाया आजा शुके लेकि सबसे बड़ी जनकारी और नबन की यह है कि लगतार देश में एक नई प्रीमियम और बहुत बड़ी जनकारी शामने आई है ख़बर यह है कि लोकशभा के चुनाओं में तरचात प तरीके ले एलान के साथ केंडिडेटों के नामों के एलान और उतर ब्रिदेश जीत के मुपीद को इतनाया पंक देने की प्रयास करना सुरू कर दिया है ख़बर देते विस्तार से लेकिन सबसे बड़ी ख़बर शमजिएगा आज इस ख़बर चुनाओं में आज इस तरीक कोशिशों को करते नजर आएंगे संगर सी कहाने के बिहार में सरकार के उपर दबाओ लगतार बनता जा रहा है और आम जनता इस वक्त शरकार से ये अपील कर रही है कि भाईया कम से कम अब तो बिजली बिलों को सस्ता करे दो लगतार देश में महेंगाई की मार पड़ रह लोगों ने कहा कि देश रित में कोई बड़े फैसले लिये जा रहे है ऐसे में क्या ये चीज़ें ठीक है आपको ये लगता है कि कही न कही चीजों पर आज बाते नहीं होनी चाहिए लोग सभा के चुना में एक बहुत बड़ा मुद्दा ये भी है और इसको ले करके आज बहुत बड़ा कोशिश और बड़ी कहानी देने की कोशिश भी लगतार की जा रही है खर अपनी राय कॉमेंट में रखिएगा बढ़ते हैं को बड़ी और मतपूर को शबसे बड़ी खबर तो ये है कि एक बार फिर कहीं न कहीं इवियम मसीनों को लेकर लोग सभा पर बड़ी तारीकों के ऐलान के साथ अब इश्वासप्रस्ताव का दौर जारी है आम जंता को लेकरके आज अब इश्वास प्रस्ताव जाहिर किया गया दरशल काहीं राजनितिक दल चाहते हैं कि देश में इवियम मसीने ना चली जाए और इवियम मसीनों को रोका जाए ऐसे में एवियम मसीनों को रोकने के लिए उनकी तमाम प्रकार से प्रयास असफल होते नजर भी आएं कई बार यह प्रयासों का कोई मतलब ना निकल पाने से यह प्रयास असफल हो जाते हैं ऐसे में इवियम मसीनों को ले करके सबी कोशिशें और एक नई कहानिया जबरदस्त तोर तरीकों से आगे बढ़ाई जा रही है दिन प्रति दिन इन खबरों में लगतार चीजें महतपूर सामने आ रही है लोकसभा चुनाओं के ले करके कई महतपूर खबरे भी सामने आ रही है हलाकि अपनी राय और विचार लगतार जरूर रखेगा आप क्या सुझते हैं देश में एक नई करांती लाने की भरपूर कोशिश भी की जा रही है और अपनी विचार इस पर जरूर रखेगा अपने इंतिजार के साथ आपको तमाम जनकारियां देने का प्रियत्न करेंगे बड़ी खबर यह है कि देश में एक एक नया प्रियास किया जा रहा है और बिहार में क्राइम की घटनाओं को रोकने के लिए यानि देश में लगतार शमिधान को शुरक्षित बनाए रखने के लिए अपनी प्रियासों को आगे बढ़ाया जा रहा है लेकिन सबसे बड़ी खबर और जनकारी यह है कि देश में आज एक एक के कोसिसों के बाहुजुद भी कहीं न कहीं जटका लग रहा है दरशल बिहार में आज क्राइम अस्तर का रिपोर्ट लगतार बढ़ रहा है लोगों को काफी दिक्कते हो रही है काफी परिशानिया हो रही है लेकिन उसके बाहुजुद भी क्राइम रोकने का नाम नहीं ले रहा है लगतार क्राइम अस्तर बढ़ता चला जा रहा है यह बहुत बड़ी खबर है लगतार प्रियास करने शुरू कर दिया है और जीत के लिए हुंकार भी भरा जा रहा है बहुत बड़ी जनकारी और खबर यह है कि आज महेंगाई के इस मार में लोगों को आज परशान होते वे देख रहे हैं आप भी महेंगाई ने आज कमर तोर्ड की है पेट्रॉल और डीजल की कीमत पर आज एक नई उमीद जताई जा रही है माना ज़रा है कि पेट्रॉल और डीजल को ले करके सस्ता करने की अपील की गई है जनता लगातार पेट्रॉल और डीजल पर कुछ बोलने के लिए जियां सामने आ रही है इस पर भी जूप कराया जा रहा है जनता लगातार देश में बढ़ती महेंगाई को एक बहुत बड़ा मुद्दा मानती है और चुना में इसी मुद्दे को ले करके वो वोट को करने के लिए भी अपील करती नजर आ रही है हलाकि अब इस वोट को कैसे किस तरीके से और किसना जादा राजनितिक दलो की एक महतपूर प्रियास के साथ रखा जाएगा ये वक्त बताएगा लेकिन दिन प्रति दिन आज एक नई कोशिश है डीजल और पिट्रॉल की महंगाई बढ़ती नजर आ रही है और ऐसे में दो रुपे कम करके सरकार वोट लेने की भरपूर कोशिश और राजनितिक इसी पर करने की कोशिश भी करती नजर आ रही है आवंटित पैसों को रद कर दिया जा रहा है पैसा जिस किसानों को मिलना चीए उस किसानों तक पैसा नहीं पहुँच पा रहा है और ऐसे में किसानों की ये मांग है कि देश में किसानों के अधिकार को समझा जाए देश के अंदर किसानों के अधिकार को ना समझते हुए देश के किसानों को मज़बूर के अज़़ा रहा है और ऐसे में देश के किसान अब जब तब मजबूर होंगे तब तब चीजें जो है असपश्ट तौर पर जटका लगने वाली होगी इस बार भी ये किसानों के द्वारा लगतार एक बहुत बड़ा जटका लग रहा है लोग सबागे चुनाओं को लेकर के अलग-अलग जनकारिया खबरे महत्पूर तर पर सामने आ रही है हलाकि अपनी जनकारी इस वीडियो में जरूर रखेगा आप क्या सोचते हैं आप क्या जानते हैं इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से बहुत-बहुत अभार ब्यक्त करते हैं इस वीडियो को ज़्यादर ज़्यादर शेयर करें यह हिंद वन्दे मातरम भारत मता की जाए